तो आखिर क्यों छोड़ी रणवीर सिंह ने प्रशांत वर्मा की फिल्म राक्षस? क्या है पूरी अपडेट जानिए इस वीडियो में। तो वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
जी
जी हाँ दोस्तों, साउथ सिनेमा के जाने माने निर्देशक प्रशांत वर्मा हनुमान के ब्लॉकबस्टर होने के बाद लाइमलाइट में बने हुए हैं और इसी बीच खबरें भी आई कि वो जल्दी अपनी अगली फिल्म में बॉलीवुड एक्टर रणवीर सिंह के साथ काम करने वाले हैं।
इतना
इतना ही नहीं, रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि एक्टर ने इस फिल्म के लिए साइन कर ली है, मगर अब इसे लेकर एक नया अपडेट सामने आया है जो रणवीर सिंह और प्रशांत के फैंस को निराश कर सकता है।
है।
जी हाँ, कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार प्रशांत और रणवीर जिस फिल्म में साथ काम करने वाले थे उसका टाइटल राक्षस रखा जाने वाला था और ये फिल्म इंडियन माइथोलॉजिकल पर बेस्ड होने वाली थी और इसमें एक्टर के किरदार में नकारात्मक शक्तियों के सेट्स दिखाई देने वाले थे।
जी और हालांकि
हालांकि अब पिंक विला के रिपोर्ट के मुताबिक क्रिएटिव डिफरेंस की वजह से रणवीर इस फिल्म का हिस्सा नहीं होंगे, क्योंकि दोस्तों एक्टर फिल्म की अनाउंसमेंट के लिए एक फोटोशूट करने अप्रैल में हैदराबाद गए थे, लेकिन इसकी अनाउंसमेंट में रुकावट आ गई।
क्रिएट क्योंकि क्योंकि
क्रिएटिव डिफरेंस की वजह से दोनों आपसी मत से अलग हो गए, लेकिन इससे पहले दोनों ने इसका समाधान करने की कोशिश की थी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया।
लेकिन जी
जी हाँ, आपको बता दें दोस्तों कि अब एक्टर अपनी फिल्म सिंघम अगेन पर काफी ज्यादा ध्यान दे रहे हैं और उनके पास फरहान अख्तर की डॉन थ्री भी है।
और
जी हाँ, आपको बता दें दोस्तों कि एक्टर अभी हाल फिलहाल अपनी पत्नी और एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं और ये कपल बहुत ही जल्द अपने पहले बच्चे का स्वागत करने के लिए तैयार हैं और यही वजह है कि एक्टर अपनी पत्नी पे काफी ज्यादा ध्यान दे रहे हैं।
जी और और तो दोस्तों
तो आपकी क्या राय है, रणवीर सिंह को इस फिल्म को छोड़ना चाहिए था या नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।